हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं खेती की पाठशाला यूट्यूब चैनल। मैं आज करूंगा बात अपने रोटावेटर की। ये सोनालिका का रोटावेटर है जो इसको हमको लिए लगभग आज तीन साल इसमें पूरे हो रहे हैं। तो फिर देखते हैं कि तीन साल में ऐसे इसमें क्या बदलाव हुआ, क्या कमी आई तथा क्या इसमें बेसी रही। तो सर लंबाई की मैं अगर बात करूँ तो ये पाँच फीट के रोटावेटर है और हालांकि ये वाला ट्रैक्टर में ज़्यादा का भी चल सकता है। तो फिर देखते हैं कि इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है इस रोटावेटर के लिए, जो कि एक सामान्य किसान को जानना ज़रूरी है। तो जैसे कि इसमें आप देख रहे होंगे, ये वाला जो रोटावेटर बना है 2014-15 में और इसके जो रिक्वायर एचपी है वो 40 से लेकर 45 एचपी के ट्रैक्टर के लिए है। और इसकी जो रिक्वायरमेंट आरपीएम की मैं अगर बात करूं तो 540 आरपीएम पे ये वाला रोटावेटर को चलाना है, जो कि सोनालिका एग्रो कंपनी ने इसको बनाई है। और इसमें देख रहे होंगे, मैं अगर आपको नीचे से इसका ब्लेड को मैं आपको बताता हूँ, हम लोगों ने इसको थोड़ा सा इसमें चेंजेस किया था। ये ना मतलब इसकी गहराई को मेंटेनेंस करने के लिए एक लोहे की पट्टी लगी रहती है जो पहले घिसता है ज़मीन में, ज़मीन में टच होता है तो वो भाग पूरी तरीके से घिस चुका था। तो हम लोगों ने उसमें एक होममेड पट्टी को उसमें ड्रिलिंग करके इसमें हम लोगों ने वो ना अक्सर घिसता है क्योंकि वो ज़मीन पे टच रहती है, है ना।
लगा रखा है।
और इसकी ब्लेड की मैं अगर बात करूँ तो ये आप देख रहे होंगे ब्लेड, ब्लेड का क्या रहता है सर कि आप जितना चलाओगे उतना घिसता है। और हमारे यहाँ की मिट्टी तो सारे टाइप से हैं, रेतीली भी है, दोमट भी है। और मैं इसकी ब्लेड में आपको बताता हूँ, ये वाला जो लास्ट रो में एक अजीब सा खेल हुआ है, ये वाला जो आप ब्लेड देख रहे हैं, मैं मतलब घिसा हुआ ब्लेड है, है ना। इसके ऊपर का ब्लेड को मैं आपको दिखाता हूँ। इसके ऊपर का ब्लेड देखोगे उसमें ज़्यादा चौड़ा है, मतलब ये घिसा कम है एज फॉर कंपेयर इसके नीचे और ऊपर वाले। मैं आपको ऊपर वाला भी ब्लेड को दिखा रहा हूँ। ये आप देख रहे हैं ये पूरी तरीके से घिस चुका है, सारे के सारे ब्लेड समान तरीके से हुए हैं, लेकिन ये वाला ब्लेड घिसा नहीं है। पता नहीं इनके मतलब फिटिंग में कुछ प्रॉब्लम है सोनालिका के, या फिर ये ब्लेड का लोहे का जो दूसरे क्वालिटी का कुछ लोहा इन्होंने लगा दिया। साथ में जब भी घूमता है तो वो भी साथ में घिसना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। और बाकी जो ब्लेड है वो समान तरीके से घिस रहे हैं, आप देख भी रहे होंगे जितने भी ब्लेड है। इसमें छत्तीस ठो ब्लेड लगा हुआ है ये जो रोटावेटर है इसमें। इसमें जो एक कॉमन समस्या आती थी ऑयल लीकेज की, थोड़ी समस्या आ रही है। ये वाला जो आप देख रहे हैं, मैंने दो बार ऑयल सील बदल चुका हूँ, ये अब तीसरा बार ऑयल सील बदलना पड़ेगा। ऑयल सील इसमें ज़्यादा कट रहा है और जैसे कि आप देख भी रहेंगे कि उसमें तेल गिर रहा है नीचे साइड, इसमें गिर रहा है ऑयल। और मैं अगर इसकी कीमत की बात करूं तो ये लगभग हमको ना सत्तर हज़ार समथिंग कुछ पड़ा था उस समय। अभी तो रेट शायद मेरे ख्याल से पचहत्तर अठहत्तर हज़ार इसमें कुछ हुए हैं इसका रेट, हाँ पैंसठ या सत्तर पड़ा था, मेरे को एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है। अभी थोड़ा सा इसका रेट बढ़ा हुआ है। और इसमें जो लगता है, इसमें तो ऑयल को इसमें डालना रहता है और बाकी सब ठीक है इसका, जैसे कि आप देख रहे होंगे कलर वगैरह थोड़ा सा डल हुआ है कलर इसमें, और बाकी कुछ ज़्यादा इसमें ग्रीसिंग बार बार करनी रहती है, इसका आप विशेष ध्यान रखिए जब भी आप रोटावेटर लेते हैं तो ग्रीसिंग करना ज़रूरी है, वरना उसके जो बेरिंग वगैरह फटते हैं। और इसके पीछे साइड भी ग्रीसिंग होती है इसके नेक्स्ट साइड तो लगता है ऑयल, ये जो गियर वाला ड्राइव है इसमें लगता है ई पी एक सौ चालीस ऑयल इसमें हमको डालना रहता है। बहुत ही बेहतरीन है सोनालिका का, आप दूसरे भी कंपनी का है जो अच्छे आते हैं, है ना, लेकिन मैं तो फिलहाल सोनालिका का चला रहा हूँ, तीन साल में बहुत ही अच्छा है, बस वो ऑयल लीकेज के थोड़ी सी इसमें समस्या देखने को मिली है।